Grievance हैंडलिंग। तो देखिए Grievance होता क्या है? Grievance मतलब होता है कि डिससेटिस्फैक्शन, यानी कि क्या होता है कि जब आप ऐसा कुछ हो रहा था आपके आसपास जिसकी वजह से आप जो है डिससेटिस्फाई होते हो, तो आपके अंदर क्या आता है, Grievance आने लगता है। तो that is grievance. Grievance means dissatisfaction और फीलिंग ऑफ इनजस्टिस। आपको लगता है कि मेरे साथ इनजस्टिस हुआ है, यानी कि आप भी सेम क्वालिफिकेशन में सेम टाइप का जॉब कर रहे हो, सेम पोजीशन पे हो, आपको दस हज़ार रुपये महीना मिल रहा है और सामने वाला भी सेम पोजीशन सेम क्वालिफिकेशन में है लेकिन उसको पंद्रह हज़ार मिल रहा है, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं एक डिससेटिस्फैक्शन आने लगता है, इनजस्टिस की फीलिंग होती है आपके अंदर, और वहीं पे क्या होता है, Grievance आ जाता है, जिसकी वजह से आपकी प्रोडक्टिविटी घट जाएगी, आप जो है जॉब पे ध्यान नहीं दोगे, आप जो है वर्क पे ध्यान नहीं दोगे, तो कुछ भी हो सकता है उसका रिजल्ट। तो डिससेटिस्फैक्शन है feeling of injustice in work working condition is known as grievance. Formal expression of dissatisfaction about क्या है, एक तरीके का फॉर्मल एक्सप्रेशन है अपने वर्क सिचुएशन से रिलेटेड डिससेटिस्फैक्शन को शो करने का। तो ये कौन शो कर सकता है, कोई इंडिविजुअल एम्प्लॉय शो कर सकता है, या फिर किसी ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज द्वारा शो हो सकता है, या फिर कोई यूनियन भी जो है एक्टिंग ऑन their behalf, किसी बिहाफ पे एक्ट करके यूनियन भी जो है वो उसको Grievance को शो कर सकता है कि हाँ आपका ये एम्प्लॉय है और ये जो है डिससेटिस्फाइड एम्प्लॉय सीधे नहीं बोल पाता, तो यूनियन के थ्रू जो है वो चीज़ पास ऑन की जाती है। तो कोई भी इंडिविजुअल एम्प्लॉय या ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय या फिर यूनियन जब किसी इनजस्टिस को लेकर या फिर किसी डिससेटिस्फैक्शन को एक्सप्रेस करता है किसी वर्क सिचुएशन को लेकर, तो उसको क्या कहलाता है, Grievance कहलाता है। Must arise out of employment and not due to personal और फैमिली प्रॉब्लम। तो ये जो Grievance है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, ये Grievance जो है एम्प्लॉयमेंट को लेकर होनी चाहिए, ना कि किसी पर्सनल या फैमिली में प्रॉब्लम को लेकर आनी चाहिए। यानी कि आप घर में कुछ इनजस्टिस हुआ है उसकी वजह से आपका जो है परफॉर्मेंस ऑफिस में या ऑर्गेनाइजेशन में जो है गिर रही है, प्रोडक्टिविटी गिर रही है, तो ये नहीं होना चाहिए। फिर ये Grievance जो है ऑफिशियल Grievance नहीं हुआ, ये घर का मैटर आप घर पे सुलझाइए, इसका अलग है। तो एम्प्लॉयमेंट को लेकर जब आप डिससेटिस्फाई हो या फिर इनजस्टिस की फीलिंग हो आपके अंदर, तो फिर वो क्या कहलाता है, Grievance कहलाता है। Discontent can arise out of real और imaginary रीजंस। तो ये जो डिसकंटेंट है या फिर डिससेटिस्फैक्शन है, ये या तो रियल किसी रीजन से हो सकता है या फिर इमेजरी रीजन, यानी कि आपने कुछ अपने मन में ख्याली पुलाव पुलानी है और जिसकी वजह से आप लोग आपको लग रहा है कि आप आपके साथ इनजस्टिफाई हो रहा है, इनजस्टिस हो रहा है और आप जो है डिससेटिस्फाई हो जाते हो, आपके अंदर Grievance आने लगता है। तो और कुछ रियल सिचुएशन भी होती है। रियलिस्टिक क्या होगी कि भाई सही बात है कि सेम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ सेम पोजीशन पर काम कर रहे हो और दस हज़ार मिल रही है, सामने वाले को पंद्रह हज़ार मिल रहा है, तो ये रियल हो गया। वहीं पे जो है इमेजरी क्या हो गया कि आपको लग रहा है कि उसको पंद्रह मिल रहा है लेकिन उसको एक्चुअली में दस हज़ार मिल रहा है, तो ये भी हो सकता है इमेजरी, यानी कि आप ऐसे अंदाज़ा लगा रहे हो, तो डिसकंटेंट हो गया, यानी कि ये रियल भी हो सकता है और इमेजरी रीजन की वजह से भी जो है Grievance हो सकता है। Section nine sub section C of IDA यानी industrial dispute act 1947 provides for the settling up a grievance settlement authority in every establishment where 50 or more workmen are employed for settlement of dispute. तो जो भी डिस्प्यूट है या फिर जो भी Grievance होता है उसको सेटल करने के लिए सेक्शन 9 ऑफ आईडीए यानी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 में ये चीज़ कही गई है कि एक settlement theory grievance settlement authority होनी चाहिए।
और ऐसी कंपनी में होनी चाहिए जहाँ पे 50 या उससे ज़्यादा वर्कमैन काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे Grievance सेटलमेंट अथॉरिटी होनी चाहिए। तो Grievance क्या हो गया, आई होप आप समझ में आ गया होगा कि Grievance का मतलब डिससेटिस्फैक्शन या फिर feeling of injustice related to employment, यानी कि वर्क सिचुएशन को लेकर जब आप डिससेटिस्फाई होते हो या फिर आपको लगता है कि आपके साथ इनजस्टिस हो रहा है, तो उसकी फीलिंग को Grievance कहते हैं। तो Grievance को किसी भी कंपनी को Grievance को हैंडल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर Grievance को आप हैंडल नहीं करोगे तो एम्प्लॉय की प्रोडक्टिविटी गिर सकती है, एम्प्लॉय आपके ऑफिस को छोड़ के जा सकता है, तो कहीं ना कहीं नुकसान होता है। तो अब बात कर लें कि फॉर्म ऑफ Grievance, यानी Grievance कितने टाइप के होते हैं। तो जैसे कि अभी आपने पीछे देखा कि रियल भी हो सकता है, इमेजरी भी हो सकता है। तो सबसे पहले रियल यानी कि factual Grievance, factual यानी कि फैक्ट बेस्ड होता है कि ये फैक्ट है, ये रियल है, ये देखिए मेरी भी क्वालिफिकेशन नहीं है, उसकी भी क्वालिफिकेशन नहीं है, लेकिन फिर भी उसको ज़्यादा मिल रहा है, मुझे कम मिल रहा है, तो ये Grievance है, तो ये factual Grievance कहलाता है। Arises when a legitimate need of an employee has not been met, यानी कि जो मेरा अधिकार था वो नीड जो है आपने मेरी पूरी नहीं की, तो इसकी वजह से जो है ये Grievance आ जाता है। वहीं पे imaginary Grievance होता है। imaginary Grievance यानी कि एक्चुअली में वो चीज़ नहीं है, लेकिन आपने इमेजिन कर लिया, उसकी वजह से आप क्या है जो है आपको लगता है कि आप डिससेटिस्फाई होते हो या फिर इनजस्टिस की फीलिंग आपके अंदर आ जाती है। Arises when an employee's grievance is based on a wrong perception, आपने रॉन्ग परसेप्शन लिया, आप भी सेम पोजीशन में हो, सामने वाला भी सेम पोजीशन पे है, लेकिन आपको लगता है कि सामने वाले को ज़्यादा पूछा जाता है, मुझे पूछा ही नहीं जाता। रॉन्ग अजम्पशन आपने कुछ कर लिया या फिर इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे जो है आपने कोई भी Grievance या डिससेटिस्फैक्शन पाल लिया अपने अंदर, तो ये क्या होता है, imaginary Grievance होता है। यानी कि सामने वाले को भी उतना मिला और आपको भी उतना ही मिला, 10 लाख यूनिट आपने एक महीने में सेल किया, सामने वाले ने भी 10 यूनिट लाख यूनिट जो है एक महीने में सेल किया, लेकिन कहीं से किसी ने आपके कान में ये डाल दिया कि पता है सामने वाले ने 10 लाख यूनिट सेल किया लेकिन उसको जो है 1 लाख रुपए का इंसेंटिव मिला, तुम्हें 1 लाख का इंसेंटिव नहीं मिला। तो अब ये क्या है, ये इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन थी जिसकी वजह से आपके अंदर क्या आ गया, एक डिससेटिस्फैक्शन की फीलिंग आ गई या इनजस्टिस की फीलिंग आ गई, तो आप क्या है, आपके अंदर Grievance आ जाता है और जिसकी वजह से फिर आप जो है काम से कल्टी मारने लगते हो। नेक्स्ट है disguised Grievance. disguised Grievance क्या होता है कि आपको खुद ही नहीं पता होता कि आप क्यों परेशान हो, आप क्यों डिससेटिस्फाइड हो। इमेजरी और factual Grievance में कहीं ना कहीं आपको पता होता है कि क्यों आप जो है Grievance है आपके अंदर, क्यों आप डिससेटिस्फाइड हो, लेकिन disguised Grievance में क्या होता है कि आपको नहीं पता होता कि आप क्यों जो है डिससेटिस्फाइड हो। तो reason unknown to him normally when psychological needs are not fulfilled. तो नॉर्मली क्या होता है कि जब साइकोलॉजिकल नीड्स नहीं फुलफिल होती, यानी मोटिवेशन, लीडरशिप, इस टाइप की नीड्स जब नहीं फुलफिल होती है एम्प्लॉय की, तो वो जो है disguised Grievance में आ जाता है। उसको नहीं पता होता कि क्यों अब वो परेशान है, क्यों डिससेटिस्फाई है जॉब से। सब कुछ मिल रहा होता है, इक्वली मिल रहा होता है, लेकिन फिर भी वो डिससेटिस्फाइड होता है या उसको लगता है कि मेरे साथ अच्छा नहीं हो रहा है। तो वो क्यों होता है, क्योंकि वो साइकोलॉजिकली उसको जो है मोटिवेशन नहीं मिल रहा होता है, तो उसको कहते हैं disguised Grievance, जो उसको भी नहीं पता होता कि वो क्यों डिससेटिस्फाइड है। तो ये हो गया forms of Grievance. अब नेक्स्ट है grievance handling procedure, यानी कि जो Grievance है फैक्चुअल, इमेजिनरी या फिर आ, disguised grievance है, इसको कैसे आप जो है रिड्रेस कर सकते हो, उसको कैसे जो है हैंडल कर सकते हो और ऑर्गेनाइजेशन को इस Grievance को हैंडल करना भी चाहिए। तो सबसे पहले आइडेंटिफाई Grievance, यानी कि आप जो भी Grievance है एम्प्लॉय के अंदर पहले उसको आइडेंटिफाई करिए। वो ऑब्जर्वेशन के तरीके से, प्रीवियस कंप्लेंट के बेसिस पे, ओपन डोर पॉलिसी, यानी कि अगर आपको लगता है तो आप सीधे आइए बात करिए, open door policy, exit interview, कोई एम्प्लॉय छोड़ के जा रहा है तो उसका इंटरव्यू लीजिए कि क्यों छोड़ के जा रहा है। तो यहाँ से जो है आप Grievance को आइडेंटिफाई कर सकते हो कि क्यों छोड़ के जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है, कंप्लेन को दे बेसिस पे जो है, या फिर ऑब्जर्वेशन खुद देख के आप जो है आइडेंटिफाई कर सकते हो, हाँ कोई एम्प्लॉय Grievance है, किसी अंदर डिससेटिस्फैक्शन है, तो उसको जो है आइडेंटिफाई करिए। आइडेंटिफाई करने के बाद उसको डिफाइन करिए करेक्टली कि क्या एग्जैक्टली है प्रॉब्लम, क्यों वो डिससेटिस्फाइड है, उसको करेक्टली डिफाइन करिए। उसके बाद डेटा कलेक्ट कर लिए उसके डिससेटिस्फैक्शन इनजस्टिस से रिलेटेड, और फिर उसको एनालाइज करिए और उसके सॉल्व करिए। तो ये क्या हो गया, Grievance हैंडलिंग का प्रोसीजर हो गया। और उसके बाद प्रॉम्प्ट रिड्रेसल, यानी कि तुरंत उसको रिड्रेस भी करिए, जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी इनजस्टिस था, जो भी डिससेटिस्फैक्शन था, उसके अगेंस्ट एक्शन लेके उसको एनालाइज करके सॉल्व करके उसके रिड्रेस भी करिए, यानी कि उसको सॉल्व आउट करिए, उसके Grievance को रिमूव करिए। और इम्प्लीमेंट एंड फॉलो अप, यानी कि उसको इम्प्लीमेंट करके उसको फॉलो भी करिए कि हाँ देखिए कि हाँ जब आपने जो भी रिड्रेसल किया उसके बाद क्या वो सेटिस्फाई सेटिस्फैक्शन की फीलिंग उस एम्प्लॉय के अंदर आ गई या नहीं आ गई। तो identify the grievance, define correctly, collect the data, analyse and solve the problem, prompt redressal, यानी कि जैसे आपने सॉल्व किया तुरंत उसको रिड्रेस करिए, उसको जो इंप्लीमेंट करिए, फॉलोअप भी लीजिए। तो that is grievance handling procedure. तो एक तरीके से मॉडल है आपके सामने स्क्रीन पे, Model Grievance Procedure, यानी कि कैसे आप जो है रिजॉल्व करते हैं। तो देखिए एग्रीव्ड एम्प्लॉय, एग्रीव्ड एम्प्लॉय मतलब कि डिससेटिस्फाइड एम्प्लॉय, जिसको लगता है कि उस, उसके पास Grievance है या फिर उसको लगता है कि इनजस्टिस हुआ है, वो जो है अगर पर्सनल लेवल पे सेटल नहीं होता है तो वो कहाँ जाता है, डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेटिव के पास जाता है, जो कि Grievance अथॉरिटी होता है, Grievance सेटलिंग अथॉरिटी पर्सन होता है, उसके पास जाएगा, वो अपने Grievance को बताएगा। अगर वो 48 डेज में सेटल नहीं करता है तो फिर वो कहाँ चला जाएगा, हेड ऑफ डिपार्टमेंट जाएगा। हेड ऑफ डिपार्टमेंट से अगर तीन दिन के अंदर सेटलमेंट नहीं होता है उसके Grievance का, तो वो कहाँ चला जाएगा, Grievance कमेटी के पास जाएगा। Grievance कमेटी से सात दिनों के अंदर सेटलमेंट होना है। अगर सात दिनों में वो Grievance कमेटी सेटल नहीं कर पाती है एम्प्लॉय के Grievance को, तो वो चीफ एग्जीक्यूटिव मैनेजर के पास जाता है। चीफ एग्जीक्यूटिव और मैनेजर जो है तीन दिनों के अंदर Grievance को सेटल करेगा। अगर नहीं कर पाता है तो वॉलंटरी आर्बिट्रेशन, यानी वॉलंटरी आर्बिट्रेशन यानी कि किसी थर्ड पर्सन को जो है वहाँ पे आर्बिट्रेट किया जाएगा, वो उसकी Grievance को सॉल्व आउट करने की कोशिश करेगा, वो भी सात दिनों के अंदर। ठीक, तो ये प्रोसीजर होता है एक तरीके से कि पहले आप जो है अपने डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेटिव के पास जाइए, वहाँ पे बताइए अपने Grievance को, वहाँ से सॉल्व हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पास जाइए, वहाँ से नहीं हुआ तो Grievance कमेटी के पास, वहाँ नहीं हुआ तो चीफ एग्जीक्यूटिव या मैनेजर के पास, वहाँ से भी नहीं हुआ तो वॉलंटरी आर्बिट्रेशन जो है आप मंगवा सकते हैं। तो ये Grievance Procedure है हैंडल करने का।